Rose tree दो चार और।
यह कुछ तस्वीरें हैं जो ली गई हैं आपकी एनसीईआरटी की कक्षा तीसरी की पुस्तक आसपास के पाठ 11 से। देखकर आप पहचान गए होंगे कि ये सभी में क्या चीज़ सेम है। ये सभी हैं वाहन यानी कि व्हीकल्स, यानी कि ये हमारी मदद करते हैं इधर से उधर जाने में। लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ वाहन जो हैं वो सिर्फ इंसानों को इधर से उधर पहुंचाने में नहीं, बल्कि सामान को और कुछ खास चीज़ों को भी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में मदद करते हैं। ये उनमें से ही कुछ वाहन हैं जो कुछ खास कामों के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो आइए हम मिलकर देखते हैं कि यह वाहन किस काम के काम के लिए इस्तेमाल होते हैं, यह वाहन किस काम आते हैं। What are these vehicles used for. तो एक तरफ है हमारे सारे वाहन और दूसरी तरफ है वो सारे काम जिनके लिए ये वाहन जो है इस्तेमाल होते हैं। अब एक एक करके देखते हैं कि ये वाहन इनमें से किस काम के लिए इस्तेमाल होते हैं। सबसे पहला नंबर है इस गाड़ी का, जिस पर बना है ये प्लस का निशान। प्लस का निशान तो है हॉस्पिटल यानी अस्पताल का निशान। ये जो गाड़ी है ये मदद करती है मरीजों को अस्पताल पहुंचाने में। तो इस तरफ तस्वीर में मरीज़ कहाँ है? ये गाड़ी पहुंच गई उस मरीज़ के पास और ये गाड़ी का नाम है एम्बुलेंस। अब अगला नंबर है इस गाड़ी का। अगर आप ध्यान से देखें इस पर जो निशान बना है वो है डाक का निशान। और डाकघर में भला क्या होता है? चिट्ठियाँ पहुंचाई जाती हैं। तो यहाँ पर चिट्ठी किस तरफ है? चिट्ठी तो सबसे आखिरी में है, राइट तरफ। तो ये गाड़ी पहुंच गई चिट्ठी के पास, क्योंकि ये इस्तेमाल होती है चिट्ठियों को, पत्र को, डाक को इधर से उधर ले जाने में, और इसे हम कहते हैं डाक गाड़ी यानी कि पोस्ट वैन। अब अगला नंबर है इसका, जो कि है एक ठेला। और हम जानते हैं ठेले का इस्तेमाल क्यों होता है, सब्जियां, फल वगैरह बेचने में, उनको इधर से उधर ले जाने में। तो जहां इस तरफ फल है, ये ठेला पहुंच गया उसके पास, तो ये है ठेला यानी कि कार्ट। अगला नंबर है इस बस का, जो कि है दो मंजिला। ये बॉम्बे में बहुत चलती थी, मुंबई में, और अभी भी कई जगहों पर चलती है। तो बस भला किस काम आती है? बस तो लोगों को इधर से उधर ले जाने में मदद करती है। और यहाँ पे लोग बैठकर इंतज़ार कहाँ कर रहे हैं बस स्टैंड पे? वो तो ऊपर की तरफ दूसरी तस्वीर में। तो ये बस पहुंच गई उनके पास और इसका नाम है दो मंजिली बस, यानी कि डबल डेकर बस। अब नंबर है इसका, इस ट्रैक्टर का इस्तेमाल क्यों होता है? अब इस तरफ तो दो ही तस्वीरें हैं, एक तो खेत को जोता जा रहा है और दूसरी तरफ जो तस्वीर है वो है एक ऐसे इंसान की जो बैसाखी लिए है हाथ में, जिसे चलने में थोड़ी तकलीफ़ है। तो ये ट्रैक्टर किसकी मदद करेगा? ट्रैक्टर तो काम आता है खेतों में, तो ये पहुंच गया खेत के पास और इसका नाम क्या है? ट्रैक्टर। अगला नंबर जो है बचा हुआ हमारी इस व्हील चेयर का, यानी कि पहिया कुर्सी का। और पहिया कुर्सी इस्तेमाल होती है विकलांग लोगों के इस्तेमाल में आती है, यानी कि जिन लोगों को चलने में तकलीफ़ होती है या जो चल नहीं सकते उनके काम आती है ये पहिया कुर्सी, यानी कि व्हील चेयर। तो हमने जाना इतने सारे वाहन और ये भी जाना कि उनको क्या कहते हैं, साथ ही साथ जाना कि उनका इस्तेमाल किस काम में होता है, ये वाहन किस काम आते हैं। इसी तरीके से बहुत से वाहन हैं जो किसी खास काम के लिए इस्तेमाल होते हैं। अपने आसपास देखना कि कौन सा वाहन कब और क्यों इस्तेमाल होता है। हम्म, ये भी सोचना जब आग लगती है तो कौन सा वाहन आता है, क्या आप उसका नाम जानते हैं? और भी वाहनों के बारे में सोचना और सोचना कि वो हमारे किस काम आते हैं।